हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप सब लोग बहुत अच्छे होंगे। मैं Renu अपने यूट्यूब चैनल Pahadi Swaad with Renu में आप सबका स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज की जो रेसिपी है वो बहुत ही ट्रेडिशनल होने वाली है। तो चलिए आज मैं क्या बनाती हूँ आपको दिखा रही हूँ। तो देख लीजिए, इसके लिए मैंने काले चने ले लिए हैं। इसको मैंने फुल नाइट भिगो के रख लिया था और यहाँ पर मैं 20 से 25 लहसुन की कलियाँ ले रही हूँ और इसको मैं अच्छे से पीस लूँगी। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, इसका फाइन पेस्ट नहीं बनाना है, इसको हल्का सा दरदरा पीसना है। आज बनाऊंगी मैं chane ke Dubke. ये उत्तराखंड की ट्रेडिशनल रेसिपी है। तो फ्रेंड्स, खास करके कुमाऊं क्षेत्र में ये kale chane ke Dubke बनाए जाते हैं। तो आज मैं भी आप लोगों के साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। इसके लिए मैंने आयरन की कढ़ाई ले ली है और इसमें मैंने डाल लिया है ये प्याज। प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे। chane ke Dubke में प्याज का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। इसको अच्छे से ब्राउन होने तक भूनें। यहीं पे मैं ऐड कर रही हूँ लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, chane ke Dubke बनाने के लिए हमें बहुत ज़्यादा मसालों की ज़रूरत नहीं होती है। बहुत कम मसालों में ये बनता है। अगर हम इसमें ज़्यादा मसाले डालते हैं तो इसका स्वाद कहीं खो जाता है, इसलिए जितना हो सके उतना कम मसालों में हम इसे बनाएं तो ये उतना ही टेस्टी बनता है। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, एक तो हम इसे लोहे की कढ़ाई में बनाएं और दूसरा कम मसालों में बनाएं तो ये बहुत ही टेस्टी बनेगा। इसे हमें बहुत ज़्यादा भूनने की भी ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा अगर हम भूनते हैं तो इसमें लम्स बनने लगते हैं। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। ये जो काले चने हैं वो प्रोटीन से भरपूर होते हैं। इसमें carbohydrates, fibre, calcium, iron, vitamins भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं फ्रेंड्स। इसलिए हमें काले चने खाने चाहिए, ये हमें बहुत फ़ायदा पहुंचाते हैं। तो फ्रेंड इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि इसमें कोई लम्स ना रहें। kale chane ke Dubke को हमेशा ही आयरन की कढ़ाई में बनाना चाहिए। आयरन के कढ़ाई में वैसे भी सब्ज़ी तो टेस्टी बनती ही है और ये हमें बहुत फ़ायदा भी पहुंचाती है। आयरन की कढ़ाई में सब्ज़ी बनाने से इससे हमें भरपूर मात्रा में आयरन मिलता है। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, यहाँ पे एक अच्छा सा उबाल आ गया है। अब मैं यहीं पर गैस का फ्लेम हल्का कर दूंगी। इसे हम लगभग एक घंटा हल्की आंच पर पकाएंगे। तो फ्रेंड्स देख लीजिए, काले चने के और भी बहुत सारे फ़ायदे हैं। काला चना हमारे वज़न को कम करने में भी हेल्प करता है और ये हमारे शरीर को एनर्जी भी प्रदान करता है और ये हमारे दिमाग को भी तेज़ करता है। तो देख लीजिए कितने सारे फ़ायदे हैं काले चने के। तो देख लीजिए एक घंटा पकाने के बाद ये कितना अच्छा लग रहा है, बिल्कुल लजीज ये लग रहा है। तो फ्रेंड्स देख लीजिए काले चने के बहुत सारे फ़ायदे मैंने आपको बताए और इसको बनाने का तरीका भी बताया। तो आप भी ऐसे ही अपने घर में ट्राई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं मिलती हूँ आपको अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और हाँ, मुझे लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें और मुझे ज़रूर बताएं कि मैं और आप लोगों के लिए कौन सी ट्रेडिशनल डिश बनाऊं। तो देख लीजिए फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट ज़रूर करें। तो मैं अब मिलती हूँ आपको अपनी नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।